तो हेलो मिस्टीरियस बुक मेंबर मैं हूँ आपका दोस्त मोनू एंड वेलकम इन मिस्टीरियस बुक चैनल डबलू डबलू एक के सबसे बड़े दिगज सूपर इस्टार दा अंडर्टेकर आज किसी भी परिचाई के महताज नहीं है उन्हें रैसलिंग करते हुए आज तीन दसकों से भी जादा का समय हो चुका है प्रो रैसलिंग की दुनिया में एक अलग ही मुकाम हासिल कर चुके डेड मैन के आज पूरी दुनिया में करोडों की संख्या में फैंस हैं जब कभी भी आपने अंडर्टेकर की इंट्री को देखा होगा तो आपका ध्यान उनके लोगों की तरफ जरूर गया होगा WWE के कई बड़े इवेंट्स में आपने अंडर्टेकर के इस लोगों को जरूर देखा होगा और आप भी असोचते होंगे कि आखिर अंडर्टेकर के इस लोगो का मतलब क्या है चलिए आज आपको बताते हैं मिस्टीरियस बुक के इस खास अंकम है अंडर्टेकर के लोगो को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो वह T और X जैसा लगता है कुछ WWE विद्वानों की माने तो जब अंडर्टेकर का लोगो बनाया जा रहा था तो तब U नाम से लोगो बनाना काफी मुश्किल हो रहा था क्योंकि U से अंडर्टेकर होता है अगर अंडर्टेकर का लोगो U से बनाया जाता तो वह डरावना लोगो नहीं लगता इस वजह से T नाम का लोगो बनाया गया जहां T दरसाता है Taker को इसके अलावा यह T The Ministry of Darkness को भी दरसाता है पुराने समय में Undertaker की टीम The Ministry of Darkness का पूरे WWE में दबदबा रहता था इन सबके साथ ही Undertaker को मौत का सौधागर कहा जाता है इस वजह से उनका लोगो में जो T है वह थोड़ा थोड़ा क्रोस जैसा भी लगता है यह लोगो Undertaker पर काफी फिट बैठता था इस वजह से इस प्रकार का लोगो उनके लिए बनाया गया अब तो आपको पता चल गया होगा दोस्तों कि Undertaker के लोगो में T का क्या मतलब है उमीद है आपको आज का अंग पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक सेर और चैनल को सस्क्राइब किये बगएर मत जाईए जल्द मिलते हैं तब तक रखिए अपना ख्याल मैं मोनू लेता हूँ आप सभी से विदा नमस्कार